दोस्तों 11 जनवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी तमिल के सुपरस्टार Thalapathy Vijay की फिल्म वारिसु, जिसने सिनेमाघरों में तहलका मचा दिया है और फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन करके कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं। दोस्तों वारिसु फिल्म को आज सिनेमाघरों में चौथा दिन चल रहा है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म के पहले तीन दिनों के total world wide box office collection के बारे में और आज अपने चौथे दिन ये फिल्म कितनी कमाई कर सकती है, तो दोस्तों बात करेंगे इसी के बारे में। बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप Thalapathy Vijay को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर देना। दोस्तों अगर वारिसु फिल्म की बात करें तो फिल्म को पहले दिन बहुत ही शानदार रिस्पांस सिनेमाघरों से मिल रहा था। ये एक फैमिली ड्रामा एक्शन फिल्म थी जो कि ऑडियंस को पहले दिन बहुत ज्यादा पसंद आई थी और फैंस भी इस फिल्म का बहुत ज्यादा इंतजार कर रहे थे। लेकिन कहीं ना कहीं दूसरे दिन, तीसरे दिन और चौथे दिन के कलेक्शन में जिस तरह से हमें गिरावट देखने को मिल रही है, उससे कहना यह बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि ऑडियंस को कहीं ना कहीं ये फिल्म पसंद नहीं आ रही है और यही वजह है कि फिल्म के कलेक्शन में बहुत ज्यादा गिरावट हमें देखने को मिली है। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो मैं आपको बता दूं सबसे पहले कि फिल्म का बजट जो था वो लगभग 200 करोड़ रुपए का था। फिल्म ने अपने फर्स्ट डे पर इंडिया से जो नेट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था वो 26 करोड़ 70 लाख रुपए का किया था। जहां दोस्तों इंडिया में नेट कलेक्शन फर्स्ट डे का 26 करोड़ 70 लाख रुपए का रहा था, तो वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन था पहले दिन का 31 करोड़ 20 लाख रुपए और फिल्म ने अपने पहले दिन पूरे वर्ल्ड में कमाए थे 46 करोड़ 20 लाख रुपए। दूसरे दिन फिल्म का इंडिया में कलेक्शन रहा 11 करोड़ 55 लाख रुपए का, यानी कि आधे से भी ज्यादा कलेक्शन हमें गिरावट देखने को मिली। और फिल्म का तीसरे दिन का कलेक्शन रहा 10 करोड़ रुपए इंडिया से नेट। तो अगर मैं बात करूं पहले तीन दिनों के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो पहले तीन दिनों में जो इंडिया में नेट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो 48 करोड़ 25 लाख रुपए हो चुका है और फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन सत्तावन करोड़ रुपए हो चुका है। तो वही फिल्म पूरे वर्ल्ड में बयासी करोड़ 20 लाख रुपए नेट कर चुकी है। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं चौथे दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज फिल्म इंडिया के अंदर 8 करोड़ नेट कमा रही है, तो वही फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है वो लगभग 13 करोड़ रुपए रहने वाला है। तो फिल्म अपने पहले चार दिनों में इंडिया से नेट कर रही है छप्पन करोड़ 25 लाख रुपए और फिल्म का जो ग्रॉस कलेक्शन है वो सड़सठ करोड़ रुपए हो जाएगा। तो वही फिल्म वर्ल्ड वाइड में 94 करोड़ यानी कि चौरानवे करोड़ रुपए का कलेक्शन कर रही है अपने पहले चार दिनों में। अब देखने वाली बात होगी कि आने वाले दिनों में ये फिल्म क्या करती है, फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रहती है या फिर फ्लॉप, क्योंकि फिल्म का जो बजट है वो काफी ज्यादा है।